अखिलेश कुमार धाकड़ विशेष न्यायाधीश मनासा के द्वारा अवैध मादक पदार्थ अफीम की तस्करी करने वाले आरोपी शांतिलाल पिता सीताराम तेली, उम्र अड़तीस साल, निवासी धाकड़ मोहल्ला ग्राम कंजारडा तहसील मनासा जिला नीमच को एनडीपीएस एक्ट के तहत 12 साल के सश्रम कारावास और एक लाख रुपए जुर्माने से दंडित किया गया है। गुलाब सिंह चंद्रावत अपर लोक अभियोजक द्वारा घटना की जानकारी देते हुए बताया गया कि घटना लगभग 11 साल पहले की होकर दिन के लगभग दो बजे की कंजारडा मार्ग पर स्थित घाटी के पास दरगाह की है। थाना मनासा में पदस्थ एएसआई सुनील धमाड़ को प्रधान आरक्षक उमेश चौहान ने थाने पर उपस्थित होकर बताया था कि उसे मुखबिर से सूचना मिली है कि कंजारडा डिकेन मार्ग पर स्थित घाटी के पास दरगाह पर एक व्यक्ति सीमेंट के कट्टे में अफीम लेकर बैठा है, जो राजस्थान के किसी तस्कर को देने जाने वाला है। मुखबिर सूचना के आधार पर एएसआई सुनील धमाड़ फोर्स सहित मुखबिर द्वारा बताए स्थान पर पहुंचे, जहां व्यक्ति बैठा हुआ मिला था और उसने भागने की कोशिश भी की, जिसे पुलिस टीम की सहायता से घेराबंदी कर पकड़ा गया और उसके पास से सीमेंट का कट्टा भी जब्त हुआ, जिसमें कुल 21 किलोग्राम अवैध मादक पदार्थ अफीम मिला है। मौके पर से ही आरोपी को गिरफ्तार किया गया और अफीम को जब्त कर मनासा थाने में अपराध पंजीबद्ध हुआ था। विवेचना के दौरान आरोपी द्वारा उक्त अफीम मदनलाल तैली से खरीदा जाना बताया गया, जिस पर से मदनलाल को आरोपी बनाते हुए शेष विवेचना पूर्ण कर अभियोग पत्र मनासा न्यायालय में प्रस्तुत किया गया। अभियोजन द्वारा न्यायालय में विचारण के दौरान विवेचक, जब्ती अधिकारी, फोर्स के सदस्यों सहित सभी आवश्यक गवाहों के बयान दर्ज हुए और न्यायालय द्वारा आरोपी मदनलाल को संदेह का लाभ प्रदान कर दोषमुक्त किया गया, किंतु अभिलेख पर आई साक्ष्य के आधार पर आरोपी शांतिलाल तेली को अवैध रूप से अफीम की तस्करी किए जाने के अपराध का दोषी पाकर धारा आठ बटे अठारह एनडीपीएस एक्ट उन्नीस सौ पिचासी के तहत 12 साल के सश्रम कारावास और एक लाख रुपए जुर्माने से दंडित किया गया है।